ग्रिफिन थका हुआ था पर सोना नहीं चाहा रहा था योगि उसे डर था कि कहीं डॉकर क्यम पुलिस न बुला लें इसलिए वह तरह तरह से उन्हें डराता धंकाता रहा और डॉक्टर केम उसको यकीन दिलाते हैं कि उसे कुछ नहीं होगा वह किसी को कुछ नहीं बताएंगे डॉक्टर केम के बहुत समझाने पर ग्रिफिंग ने पूरे घर का जायजा लिया तागी कभी भागना पड़े तो देख लिया जाय कहां से भागना पड़ेगा पर सोने से पहले उसने फिर से एक बार डॉक्टर केम को धंपी दी कि अगर कोई भी गवड़ हुई तो वह उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा डॉक्टर केम को अभी तक यकीन नहीं हो रहा था कि कोई गाया भी हो सकता है पर वह उसके सामने ही बैठा हुआ था डॉक्टर केम ने नौकरों से दो लोगों का खाना देनी को कहा और दुईधावे पड़े रहे कि किसी से कहूं या ना कहूं क्योंकि वह पहले ही ग्रिफिन से वाइदा कर चुके थे कि वह किसी से कुछ भी नहीं कहेंगे